සූරාමේරය මජ්ජපම්මා ඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි।
आज का जो कंसेप्ट है, क्योंकि अभी तीर्थ बाबू सर के साथ में बड़ी अच्छी चर्चा हो गई, कठोरता के साथ, दृढ़ता के साथ। और जब कभी इशूज़ को हम समझा नहीं पाते या सामने वाले समझ नहीं पाते तो टेम्परामेंट हॉट हो जाता है। हम करना नहीं चाहते पर हो जाता है। कारण क्या है कि समण संघ जिस लेवल की बात कर रहा है उस लेवल को समझने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जिसने समण संघ में पूरा टाइम लगाया है और जो समण संघ को समझ रहा है और देख रहा है वो जानता है कि समण संघ ने कितनी सारी दीवारें तोड़ दी हैं, मजहब की, धर्म की, संतों की, राजनीति की, चंदे की, संगठन की, जितनी भी दीवारें, जितने भी छोटे-छोटे दड़बे बने हुए थे वो सारे हमने ध्वस्त कर दिए हैं। और ध्वस्त करने के बाद हम एक बहुत बड़े मुकाम पे पहुंच गए हैं जिसमें हमारी पहचान है समन। अब हम ना buddhist हैं, ना रविदासी हैं, ना कबीरपंथी हैं, ना अम्बेडकरवादी हैं, ना हम किसी जात में हैं, ना ही अब हम कोई भाषा में बंधे हुए हैं, ना ना ही किसी क्षेत्र में बंधे हुए हैं। लिंग भेद भी हम ख़त्म कर, कर चुके हैं। सारी दीवारें तोड़ने के बाद में अब हम जब सामने खड़े होते हैं तो दो तरह के लोग दिखाई देते हैं, समण या वमण। अब हमको cast वाले लोग नहीं दिखाई देते, हमारी आंखें पूरी तरह से साफ हो गई, चश्मे साफ हो गए। अब हमको या तो वमण दिखाई देता है, और वमण से वैर नहीं है, हम बार-बार कहते हैं कि वमण से वैर नहीं है, उसके काम करने के तरीके से जो उसने हमसे सीखा, हमारे संघों से सीखा और जो तरक्की पाई है, हमें उस पर नाज होता है कि हमारे संघ को सीख कर वो हम पे राज करता है। हमारे संघ को सीख कर हमें नाज है इस बात पे, हम उसकी तारीफ करते हैं। पर साथ ही साथ हम अपने निकम्मेपन को भी दूर करते हैं कि हम संख्या में विशाल हैं, हम खाली इकट्ठे भी हो जाएंगे तो भी हमारे अनपढ़ और हमारे जो गरीब लोग हैं वो अपने जीवन को शुद्ध कर लेंगे, अपनी सुख सुविधा बढ़ा लेंगे, अपनी सुरक्षा बढ़ा लेंगे। ये एक छोटा सा मैथमेटिकल एक साइंस है कि जो इकट्ठा होता है वो भारी होता है, जो इकट्ठा होता है वो वजनी होता है, जो इकट्ठा होता है वो ताकतवर होता है। ये पूरी दुनिया में नियम चलता है। इसको सिखाते हैं हम, इसको बताते हैं।
और जो कोई भी ये संगठन चलाता है या जो कोई भी अपना कुछ करता है वो आए और बहस कर ले। पर कोई अगर हमसे चैलेंज करके ये कहता है फलानी जगह बाबा साहब की स्टैचू तोड़ी है और आप चर्चा कर रहे हैं और आपको वहाँ जाना चाहिए और आप वहाँ क्यों नहीं जा रहे हो, तो बिना सोचे समझे सिर्फ हमको आदेश दोगे, चर्चा नहीं करोगे, तर्क नहीं करोगे, वितर्क नहीं करोगे, समझाओगे नहीं, समझोगे नहीं, सीधे सीधे हमको कहोगे कि बाबा साहब की स्टैचू है, बुद्ध की स्टैचू है, कबीर साहब की स्टैचू है, स्टैचुओं में खेलेंगे क्या हम? तो चर्चा तो कर लो भाई, तर्क तो कर लो। इन महापुरुषों ने खूब तर्क किए हैं। बाबा साहब Ambedkar ने पूरे तीन साल तर्क किया है पार्लियामेंट में, तब जाके संविधान बनाया है। बुद्ध जैसे व्यक्ति ने कितनी चर्चाएं की हैं खुले में, हैं, उनके तर्क के सिद्धांत को नहीं मानते और उनकी मूर्ति को मानते हो। और यहाँ पहले ही बता चुके हैं कि हमारी जो ये बाबा साहब की मूर्ति है, ये खाली मूर्ति नहीं है, आइकॉन है। और यहाँ चर्चा चल रही है और जितनी गहन चर्चा यहाँ चलती है और कहीं चलती नहीं। राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र पाल एडवोकेट मेरे मित्र रहे हैं, पुराने कैबिनेट मंत्री हैं। जब वो खाली वकील थे और समता सैनिक दल में एक सिपाही थे और वहाँ जाकर खड़े होते थे, साधारण आदमी थे। उनकी सिस्टर की शादी में कुछ मिसहैपनिंग हुई थी, तब से उनको लगा कि एट्रोसिटी ज़्यादा है। वो वकील भी बने, पर उनके चैम्बर में बमण लोग भी रहते हैं। वो उनका व्यावसायिक मामला है, पर व्यावसायिक सामाजिक में भी है, हम इसके खिलाफ हैं, पर दोस्ती है, मित्रता है, वो समण है, इसलिए उनके साथ भी हैं। तो उनको सेंटर पे हमने बुलाया कि आओ सेंटर पे बैठते हैं, बात करते हैं। कटके सर भी थे, मैं भी था। कटके सर बाई चांस आए हुए थे, मैंने किसी को कॉल नहीं किया। हम तीन चार घंटे, चार घंटे साथ रहे, हमने साथ खाना वाना खाया। तब उन्होंने उस दिन बताया कि वो पार्लियामेंट में ये चेक करके आ रहे हैं कि स्टैचू वास्तव में हटी है या नहीं हटी है। हमने पूछा स्टैचू तो हटी है, उसके तो फोटो आए। कह रहे हाँ मैं देख के आया, क्योंकि अब मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा। उन्होंने कहा कि मैं वीडियो बनाऊंगा तो इसलिए मुझे इसकी तस्दीक करनी चाहिए, पहले इसको कंफर्म करना चाहिए। तो कंफर्म करके आए थे, पर हमने इस बारे में बात नहीं की कि मूर्ति का क्या हुआ, क्या मूवमेंट है, क्या नहीं। हम SAMAN SANGH के बारे में उनको बता रहे थे और वो SAMAN SANGH से कन्विंस होके गए। उन्होंने कहा कि आज मुझे SAMAN SANGH पूरी तरह से समझ में आया, अब मुझे समझ में आता है कि मैं समन हूँ, हमारा काम हो गया, हमारा काम तो प्रचार प्रसार करना ही है। उनको ये कहना नहीं है कि आप SAMAN SANGH में काम करो या नहीं, नहीं करो, पर वो रेज लीडर हैं, नेता हैं, उनको चुनाव लड़ना है, तो चूंकि उनको चुनाव लड़ना है इसलिए उनको मुद्दा चाहिए, और जो मुद्दा चाहिए, वो जो मुद्दा दिया जाता है वो मुद्दा हम नहीं देते, वो मुद्दा हमें मिलता है, वो मुद्दा हमारे पास चारों तरफ से आता है, वो मुद्दा हमें बार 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 दिए जाते हैं। अभी चुनाव हुआ है, चुनाव के बाद में हमारे सारे जितने भी छोटे मोटे छुटभैये नेता हैं, जिनको अब दिल्ली में एमएलए बनना है, जिनको उत्तर प्रदेश में एमएलए बनना है, जिनको महाराष्ट्र में एमएलए बनना है, जिनको हरियाणा में एमएलए बनना है, चार, चार जगह एमएलए का चुनाव होने वाला है।
तो उनको मुद्दा चाहिए, उनको अपना चेहरा दिखाने के लिए, उनको वीडियो बनाने के लिए। अब चुनाव के बाद तो मुद्दा कोई है नहीं, दो चार लड़के मारे गए हैं तो वहां पे चंद्रशेखर आजाद पहुंच गए, वहां जाके वहां धरना प्रदर्शन हुआ है। न्याय आज तक किसी को मिला नहीं और मिलने वाला है नहीं। इतनी सारी हत्याएं हुई हैं, इतने सारे एट्रोसिटीज हुई हैं, इतने सारे बलात्कार हुए हैं। क्या मांगते हैं हमारे लोग? पचास लाख रुपए और एक नौकरी, बस। एक जान की कीमत जो सड़ा सड़ा के मारा जाता है, पचास लाख रुपए और एक नौकरी है। मतलब मांगने वाले को शर्म नहीं आती, हमें सुनकर शर्म आती है कि हमारे एक आदमी की कीमत, और उनसे कंपैरिजन कर लो जो वमन है, पांच करोड़ और एक डीएसपी की नौकरी, पांच करोड़ और एक एसडीओ की नौकरी, एसडीएम की नौकरी, वो वहां से शुरू करते हैं। तो तुम मांगते भी तो क्या मांगते हो, भीख पे भीख मांगते हो, तुमको मांगना भी नहीं आता। इसका हमें विरोध है, हम विरोध करते हैं इसका, बहुत स्ट्रॉन्ग शब्दों में विरोध करते हैं कि तुमको मांगना भी नहीं आता, तुम अच्छे मांगते भी नहीं हो। तो यहां जब स्टैचू की बात आई तो हम देखते रहते हैं। तो हमने पहले भी बताया कि समण संघ का, क्योंकि पूछा कि समण संघ का इसमें क्या स्टेटस रहेगा, क्या स्टैंड रहेगा। आज भी कई फोन आए तो हमने कहा कि देखो जितने भी लोग हैं वो इकट्ठे नहीं हो रहे हैं हमेशा की तरह, और सब लोग अपने अपने नाम से बैनर निकाल रहे हैं, सब अपना अपना फोटो लगा रहे हैं। वहां क्या होने वाला है? लोग इमोशनल हैं, लोग बाबा साहब के नाम से आएंगे और पार्लियामेंट के नाम से आएंगे, क्योंकि पार्लियामेंट पे जो स्टैचू हटी है वो एक रणनीति के तहत में हटी है, और वो रणनीति बड़ी स्पष्ट है, क्योंकि इस साल पार्लियामेंट पे सबसे ज़्यादा भीड़ रही है, मौसम अच्छा था और इतनी भीड़ रही कि शाम के चार पाँच बजे तक भीड़ रही, हटी नहीं भीड़ वहां से। और कमाल क्या इस बार लोग आए। वो हमारा एक संस्कृति, एक हमारा मेला है जो सिक्सटी सेवन से स्टार्ट हुआ है, और सिक्सटी सेवन में वहाँ लोग नहीं जाया करते थे। हमें याद है अच्छी तरह से, जब हम वहाँ जाते थे तो वहाँ लोग ही नहीं आते थे, टेंट भी नहीं लगते थे। धीरे धीरे करके बढ़ा है, बहुत मेहनत लगी है उसको एस्टेब्लिश करने में। पार्लियामेंट पे अकेले स्टैचू है जहाँ सबसे बड़ा मेला लगता है। ये खटकता है बहुत लोगों को। कोविड में दो साल बंद भी कर दिया, हमने कोशिश भी की थी कि जाएं, पर वहाँ उन्होंने दिया नहीं। तो वो जो स्टैचू पार्लियामेंट की तरफ उंगली करके बताती है, वो चित्रों में आती है, वो टीवी के न्यूज़ में चला करती थी, जो गवर्नमेंट का दूरदर्शन चैनल था उसमें आया करती थी जब वो न्यूज़ के बारे में बताते हैं, पार्लियामेंट न्यूज़ के बारे में। तो वो एक आइकॉन है और वो पूरे देश की एक संपत्ति है, पर कुछ लोगों को खटकती है, जिनको खटकती है, उन जिनको अटकती है उन्होंने वहां से हटवाई है उसको। कोई नाम नहीं लेगा, कोई माई का लाल ऐसा नहीं है जो ये कहे कि मैंने हटवाई है। ये बाबा साहब की ताकत है, पर वो ताकत धीरे धीरे टुकड़ों में टूट रही है और वो ताकत छब्बीस तारीख को फिर टूटेगी। लोग इमोशनल होके जाएंगे वहां। हमारे कई संघियों को फोन आया, उन्होंने कहा कि समण संघ की तरफ से ऐसा ऐलान कर दिया जाए कि सारे संघी वहां पहुंचे। हमने कहा समण संघ ऐलान नहीं करेगा, पर सारे संघी पहुंचेंगे, सब, मैं भी पहुंचूंगा और भी पहुंचेंगे, पर वहां हम देखने पहुंचेंगे कि कहां कहां चीजें कमजोर हैं।
क्या होने वाला है वहाँ? वहाँ हर व्यक्ति जिसके पास जितने पैसे हैं, जितना दिमाग है, वो अपना बैनर सबसे ज़्यादा लगाएगा, वो अपने झंडे सबसे ज़्यादा लगाएगा, वो अपनी टोपी सबसे ज़्यादा लगाएगा, वो अपने बिल्ले सबसे ज़्यादा लगाएगा। और मंच पे कुत्ता घसीटी होगी, मारा मारी होगी, माइक पे लोग बात नहीं करेंगे, माइक पे लोग चीखेंगे कि ताकि उन्हें कोई सुन ले, उनका कोई यूट्यूब बना दे, उनका। लोगों को बाबा साहब की स्टैचू टूटी है इसका मुद्दा नहीं है। लोगों वहाँ किसका संगठन पहले जाए, कौन नाम करे, कौन वहाँ प्रदर्शन करे, प्रदर्शन से क्या निकलने वाला क्या नहीं, इस पर चिंतन नहीं है। हर व्यक्ति को जाना पड़ेगा क्योंकि इश्यूज ऐसे होते हैं, बाबा साहब का इश्यूज है या हमारे महापुरुषों का इश्यूज है, उसको छोड़ा नहीं जा सकता। पार्लियामेंट का तो बिल्कुल नहीं छोड़ा जा सकता। पर परिणाम अच्छे आने की बजाय खराब आने का संभावना ज़्यादा है। अच्छे भी आ सकते हैं, मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि निगेटिव हूँ, अच्छे भी आ सकते हैं। दो अप्रैल अठारह को हम लोग सब इकट्ठे हुए थे, नेता वेता कोई था नहीं, कोई बैनर नेता कुछ नहीं, बहुत अच्छा परिणाम आया। पर इस बार नेता इन्वॉल्व हो गए हैं और जब नेता इन्वॉल्व होते हैं तो फोटो खींचते हैं, भाषण होते हैं, बैनर आते हैं, एमएलए एमपी बनने की तैयारी होती है, अपना नाम अपनी पार्टी में ही दिखाने की तैयारी होती है कि देखो मेरे इतने अनुयायी हैं, मेरे इतने नाम हैं। इसको कौन कहेगा, इस बात को कौन समझाएगा, इसको कौन कहेगा कि भाई पढ़े लिखे समझदार लोगों की तरह, अम्बेडकरवादी लोगों की तरह, buddhist लोगों की तरह, रविदासी लोगों की तरह पहले एक संगति लगाओ। कोई जल्दबाजी नहीं है। मूर्ति अब लगे, पंद्रह दिन बाद फिर शिफ्ट हो जाए या दो, दो महीने बाद शिफ्ट हो जाए, कोई जल्दबाजी नहीं है। पर सड़क पे जाना ही ना पड़े, प्रदर्शन करना ही ना पड़े और मूर्ति शिफ्ट हो जाए तो मजा उसमें है ताकत का। कौन लोग आते हैं, कभी बमड़ों को देखा है कि वो कभी धरना प्रदर्शन करते हों या आते हों, कितनी संख्या में कम है, पर पहले वो एक साथ इकट्ठे रहते हैं, उनके सारे संगठन इकट्ठे रहते हैं, वो चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, रणनीति करते हैं, गवर्नमेंट से बात करते हैं, उनके सॉल्यूशन पहले हो जाते हैं। ये जो प्रदर्शन का रास्ता है, आंदोलन का रास्ता है, वो सबसे लास्ट का है। आपने सबसे लास्ट वाले हथियार को पहले चला दिया। आप जिंदगी में इकट्ठे होकर काउंसिल नहीं करोगे, क्योंकि अब आप झगड़ोगे। जब आप वहां जाओगे और स्टैचू पे वहां पे जगह जगह फोटो खिंचवाओगे और जगह जगह ना नाम करोगे, और कोई प्रेस, प्रेस विज्ञप्ति अपने नाम से दे देगा, कोई यूट्यूब चैनल वालों को पैसा दे के अपना फोटो ज़्यादा खिंचवा लेगा, कोई खुद अपने आदमी लगा देगा, और वहाँ पर जब इस तरह का माहौल होगा और जो मंच लगाएगा वो दूसरों को आने नहीं देगा, उसमें बाउंसर लगे पड़ेंगे, तो तुम्हारे मन में मैला आ जाएगा। और जब मन में मैला आ जाएगा तो तुम फिर बाद में एक दूसरे की सुनोगे भी नहीं, इकट्ठे भी नहीं होगे, तो मुद्दा ही खराब हो जाएगा। और फिर क्या होगा, आम लोगों को दोबारा मेहनत करनी पड़ेगी, आम लोग फिर दोबारा से काम करेंगे। तो उन आम लोगों की बात को रखते हुए SAMAN SANGH ने यह कहा है कि SAMAN SANGH ये चाहता है कि भाई पहले आप लोग इकट्ठे हो, और आप में अगर इकट्ठे होने की कुवत नहीं है, समझदारी नहीं है, इतनी आप में जानकारी नहीं है, इतना पेशेंस नहीं है, इतनी बुद्धि नहीं है, तो SAMAN SANGH से बोल दो। SAMAN SANGH आपके लिए करोगे आप ही, SAMAN SANGH आपके लिए मीटिंग अरेंज कर देगा, SAMAN SANGH से बोलो कि SAMAN SANGH ये कर, पर SAMAN SANGH से आगे कह दो। हम सीधे नहीं कर सकते, हम सीधे इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि हम जानते हैं कि जब तक इकट्ठे नहीं होंगे तब तक बात नहीं बनेगी, और जैसे ही हम इकट्ठा करने जाएंगे वैसे ही लोग हमको इकट्ठा होने के बजाय आरोप प्रत्यारोप ज़्यादा करेंगे, क्योंकि संगठनों की संख्या ज़्यादा है और वो विरोधी ज़्यादा हैं। वो संघ में काम करना नहीं चाहते, संघ के विरोधी रहते हैं। इसलिए पहल आपकी और सहयोग हमारा। सारे संघियों को कहा गया है कि आप जाओ और जाके देखो कि व्यवस्था कैसी कैसी होती है, पर SAMAN SANGH का नाम नहीं आएगा कहीं, कहीं वहाँ कोई संघी अपना बोर्ड लगा के नहीं जाएगा, कोई नाम। स-, हम हर जगह रहते हैं, हर समस्या में हम साथ रहते हैं, पर हर समस्या में यही कहते हैं भाई इकट्ठे हो जाओ तो तो समस्या का समाधान होगा, पर इकट्ठे नहीं होगे तो समस्या और बढ़ जाएगी। इस बात को समझ लो, इस बात पे बहस कर लो, आ जाओ। बहस करने को आता नहीं, बातचीत करने को आता नहीं, सीधे सीधे हमसे ही कह देते हैं 3 साल हो गए, 2 साल हो गए, 5 साल हो गए, 4 साल हो गए। SAMAN SANGH ने 3 साल के अंदर जितनी बाउंड्रियां तोड़ी हैं और जितना बड़ा यहाँ काम किया है और जो पहचान दी है, इस पहचान को 74 साल से तड़फ रहे हैं हमारे लोग। क्या कहते हैं, कभी कहते हैं हम अर्जक हैं, अर्जन करने वाले हैं, कभी कहते हैं हम कमेरे हैं, काम करने वाले हैं, कभी कहते हैं हम श्रमण हैं, श्रम करने वाले, कभी कहते हैं कि हम जाति वाले लोग हैं, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ी जाति वाले लोग हैं, कभी कहते हैं हम दबे हुए दले हुए लोग हैं, dalit हैं, कभी कहते हैं कि हम ये बहुजन हैं, कभी कहते हैं कि हम मूल निवासी हैं, पर पहचान नहीं है किसी की भी। जो स्थायी पहचान होती है, जो बिल्कुल एक इद्दकील की माफिक जैसे बुद्ध के स्तूप गड़े रहते हैं, जो हिलते नहीं कभी भी हवा से और किसी भयंकर तूफ-, तूफान से, और पत्थरों के ऐसे खड़े रहते हैं बिल्कुल अटल, ऐसी पहचान जो हमारी श्रमण की पहचान है, वो पहचान देने का काम जो SAMAN SANGH ने किया है, मेरा दावा है इस बात का कि दुनिया याद रखेगी इस बात को कि आज पहचान हमें मिली है और ये पहचान बहुत कमाल की पहचान है। पर इस पहचान को ओढ़ने से, इस पहचान पे बात करने से, इस पहचान के जिक्र करने से भी लोग घबराते हैं। अभी वो भनते हैं, एक पलवल वाले भनते हैं, वो अकेले चलाते हैं काम को, वो आजकल कोई आचार संहिता बनाते हैं, कैसे मरना है, कैसे जीना है, बौद्ध ये करेंगे, बौद्ध करेंगे, पर बौद्धों की पहचान क्या है वो बताने को तैयार नहीं है, बात करने को तैयार नहीं है। हमारा एक आदमी को उन्होंने राष्ट्रीय सचिव बना दिया, उसको पद दे दिया, हमारे यहाँ तो पद होता नहीं है, वो पद का भूखा था, वो पद लेके चला गया, वहाँ जाकर काम कर रहा है, तो पद में उसको दबा दिया। अरे तो भाई पद बांट के आप धर्म स-, चला रहे हो या राजनीतिक पार्टी चला रहे हो, ये बात समझ में नहीं आती, कोई कहता नहीं, पर हम कहते हैं इस बात को कि आप जो काम कर रहे हो वो धार्मिक पहचान है। आओ बात कर लो, आप धार्मिक पहचान दे रहे हो, आपकी धार्मिक बौद्ध पहचान किसी ऐसे व्यक्ति की जो रविदासी है और जो संत रविदास जी को अपना सब कुछ मानता है उसके बराबर है आपकी पहचान। कोई गार्ड के वाला व्यक्ति है तो बौद्ध की पहचान, गार्ड की पहचान, संत की पहचान बराबर है। कोई वाल्मीकि वाला है, कोई जो गुरु दुर्बलनाथ हैं उनके वाला है, या कोई गुरु चांद ठाकुर उनके वाला है, तो ये संतों की पहचान बराबर बराबर है सारी। इस संतों की पहचान से आप अपना अकेले का भला कर सकते हो, पर संवैधानिक पहचान जो आपकी पूरी होनी चाहिए, जिसका आपको लाभ चाहिए, वो शब्द आपके पास नहीं है और वो राजनीति से नहीं मिलने वाला है, क्योंकि राजनीति में बहुत सारे टुकड़े हैं, बहुत सारी राजनीतिक पहचान है। कोई bsp की पहचान रखता है, कोई एएसपी की रखता है, कोई समाजवादी पार्टी की रखता है, कोई अघाड़ी की रखता है, कोई पिछाड़ी की रखता है। अलग-अलग पहचान है लोगों की। तो राजनीतिक पहचान अलग-अलग है, धार्मिक और संतों की पहचान अलग-अलग है, संगठनों की पहचान अलग-अलग है, जो व्यक्ति के क्षेत्र है उनकी पहचान अलग-अलग है, भाषा की पहचान अलग-अलग है, लिंग भेद की पहचान अलग-अलग है, कोई नर है, कोई नारी है, कोई अर्ध नर है, कोई अर्ध नारी है, उसकी पहचान अलग-अलग है। ये लोगों के काम की पहचान है, वो जात की पहचान, काम की पहचान वो अलग-अलग है। तो हमारी सामूहिक पहचान जो है वो हमको जितवा सकती है, उसी पे काम करते हैं। ऐसा काम समण संघ के अलावा अगर किसी ने किया हो तो बता दे और आके बहस कर ले। सबने अपनी अपनी पहचान बताई है। व्यक्ति अपने पोस्टर लगा लगा के, अपने झंडे लगा लगा के, अपने नाम कर करके अपनी पहचान बता रहे हैं, पर हमारी क्या पहचान है इसको कोई नहीं बताता, इस पर कोई बात नहीं करता, इसको कोई जानता भी नहीं है। जो पत्रकार है शंभू कुमार करके, शंभू कुमार से मैंने कहा कि समण के बारे में कुछ जानते हो? तो पत्रकार है, वो नहीं जानता। वो कहता जी हमें नहीं पता, हम तो चुनाव में खड़े हुए चौदह पंद्रह लाख रुपए हमने बना लिया, खर्च कुछ किया नहीं, हमारा काम हो गया। ये बातें इसलिए हमें बतानी पड़ती हैं कि हम कहाँ कहाँ लुट रहे हैं, कहाँ कहाँ पिट रहे हैं, कहीं कोई इसका जोड़ तोड़ नहीं है। समण संघ वो है जो सबको आंख में आंख मिला कहता है। तीरथ बाबू नाराज हो जाएं या कोई और नाराज हो जाए, हमें चिंता नहीं इस बात की, पर जो है वो है। आओ तर्क कर लो, आओ बात कर लो। आपके संगठन हमारा नुकसान कर रहे हैं, हम बात करने को तैयार हैं, और संगठ, संघ जितना भी है वो अब तक फायदा ही फायदा कर रहा है, इस पर हम बात करने को तैयार हैं। आज हर संघी अपने आप को बहन जी और सर जी कह के बात करता है। आज संघ के अंदर कोई किसी की cast नहीं पूछ सकता, पूछेगा तो संघ घात लग जाएगा। आज संघ के अंदर कोई पद पोस्ट की बात नहीं कर सकता, जिम्मेदारी सबके पास है पर पद पोस्ट नहीं। आज संघ के अंदर सब एक दूसरे का रेस्पेक्ट करते हैं, एक दूसरे की बात मानते हैं, और अब संघ का काम डे बाय डे बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। ऐसा काम संघ के आगे बढ़ता जा रहा है जो कोई सोच नहीं सकता, कोई समझ नहीं सकता, और जो समझता है वो कहता है संघ से अच्छा कुछ नहीं है, संघ सर्वोपरि है। और ये संघ मुझे अगर पहले मिल जाता तो मेरी काया पलट हो जाती, मेरी आर्थिक पलट हो जाता, मेरे राजनीतिक पलट हो जाती, मेरी सामाजिक पलट हो जाती, मेरे बच्चों की पलट हो जाती, मेरी एजुकेशन की पलट हो जाती, और मैं पलट जाता। आज मेरे दरिद्र सारे पलट जाते और मैं दूर हो जाता। इसलिए समण संघ जरूरी है, इसलिए मैं समन हूँ पहचान जरूरी है, इसलिए हम समन हैं पहचान जरूरी है। ये पहचान हमारी जन्मजात पहचान है जो माँ के पेट से मिलती है और अनंतता तक रहती है, अनंत काल तक रहती है। दुनिया का कोई माई का लाल नहीं जो इस पहचान को खत्म कर दे। कोई व्यक्ति बुद्ध हो सकता है, पर बुद्ध होने के बाद भी वो समण ही रहेगा। कोई सारीपुत्र अरहत हो सकता है, कोई महामोगल्यान अरहत हो सकता है, पर अरहत होने के बाद भी बमण ही रहेगा। कोई आदमी देश छोड़ के बाहर जा सकता है, वो अमेरिकन हो सकता है, वो ऑस्ट्रेलियन हो सकता है, वो कैनेडियन हो सकता है, वो यूरेशियन हो सकता है, पर वो समण रहेगा या वमण रहेगा। कोई व्यक्ति समण से वमण नहीं बन सकता और वमण से समण नहीं बन सकता। ये स्थायी पहचान है, ये अटल पहचान है, इसको कोई छीन नहीं सकता। आप चाहे चोर हैं, चाहे डाकू हैं, चाहे जज हैं, चाहे बच्चे हैं, चाहे बूढ़े हैं, चाहे जवान हैं, चाहे बेरोजगार हैं, चाहे गरीब हैं, चाहे कुछ हैं, अगर आप मनुष्य हैं भारत में तो आप या तो समण होंगे या वमण होंगे। और ये हमारी जो संस्कृति है, संखति है, और ये जो हमारी कल्चर है, और ये जो हमारी नागरिकता है, और ये जो हमारी सभ्यता है, ये इकलौती है भारत के अंदर। कोई और दूसरी ना तो नागरिकता है, ना सभ्यता है, ना ही कल्चर है। कोई कहे कि वमण कल्चर, वमण कल्चर नहीं है। वमण एक सिर्फ सेक्टर है, सेक्ट है, वर्ग है। क्यों वर्ग है, मैं आपको इस, इसका अच्छी तरह से इसको अपने दिमाग में बसा लीजिए कि क्यों है। क्योंकि अगर भारत से कुछ लोग चले जाते हैं इंग्लैंड, और इंग्लैंड में जाके जो समण लोग हैं वहाँ पर जाके व्यापार करते हैं और व्यापार के नियम वहाँ के मानते हैं, तो वो समण ही रहेंगे, वो वहाँ अंग्रेज नहीं हो सकते। और वो वहाँ की लड़कियों से शादी कर लें और बच्चे पैदा कर लें तो भी वो समण रहेंगे। और वहाँ जाके वो व्यापार के साथ साथ में राजकाज में भी हिस्सा कर लें तो भी समण रहेंगे। और वो यहाँ से बहुत सारे समणों को ले जाएं अपनी रक्षा के लिए और एक सेना बना लें और सेना बना के पूरे इंग्लैंड पर कब्जा कर लें, तो भी इंग्लैंड के लोग सब अंग्रेज सभ्यता के, अंग्रेज कल्चर के, अंग्रेज संस्कृति के लोग रहेंगे। और यहाँ के लोग एक सेक्टर, एक वर्ग में रहेंगे। वो कभी भी इंग्लिश कल्चर के लोग नहीं हो सकते, इंग्लिश सभ्यता के लोग नहीं हो सकते, इंग्लिश सोसाइटी के लोग नहीं हो सकते। वो समण सभ्यता के लोग रहेंगे, समण कल्चर के रहेंगे। बेशक वहाँ के राजा है, बेशक व्यापारी, बेशक उन्होंने पूरा इंग्लैंड पर कब्जा कर लिया है। ठीक वैसा ही भारत में हुआ। भारत में बहुत सारे लोग आए, यमन आए, हूण आए, शक आए, इंग्लिश आए, पोर्चुगीज आए, फ्रांसीसी आए, अरबी आए, बहुत सारे लोग यहाँ आए और अधिकतर यहाँ की जलवायु देख के, यहाँ का खान पान देख के यहाँ रह गए, या बच्चे भी उन्होंने पैदा किए, परिवार भी यहाँ यहाँ पाले, वो अभी भी यहाँ रहते हैं, पर वो समण नहीं है, वो समण सभ्यता के लोग नहीं हैं, वो एक सेक्टर है। कोई उस, उसमें मुस्लिम सेक्टर हो सकता है, वो वाला मुस्लिम जो बाहर से आया है, वो नहीं जो कन्वर्टेड है। कोई यहाँ अरबी हो सकता है, कोई यहाँ सीरियन हो सकता है, कोई यहाँ यहूदी हो सकता है, या बहुत सारे सेक्ट हैं, या बहुत सारे पोर्चुगीज लोग रह जाते हैं इधर, ये जो एक पूरा एक पुडुचेरी के अंदर। तो अलग-अलग सभ्यताएं हैं, अलग-अलग लोग हैं, पर उनके देश की सभ्यता है, वहाँ की हैं, भारत के समण सभ्यता के लोग नहीं है वो। वो अपनी सभ्यता के साथ वहाँ जीते हैं, पर हमारे लिए वो सेक्टर हैं, हमारे लिए सभ्यता नहीं है, हमारे लिए हमारी संस्कृति नहीं है। इसलिए समण संस्कृति, समण सभ्यता, समण कल्चर एक ही है। वमण सेक्टर है, वमण वर्ग है, वमण एक छोटा मोटा कॉलोनी हो सकती है, वमण एक ग्रुप हो सकता है, वमण एक वर्ग हो सकता है, पर सभ्यता सेक्टर किसी भी हालत में नहीं हो सकती है और होती भी नहीं है। इसलिए ये पहचान बहुत दिनों बाद हमें मिली है और ये पहचान हमें कहाँ से कहाँ पहुँचाने वाली है, आप सोच नहीं सकते, आपकी सोच इतनी बड़ी नहीं है जितनी बड़ी ये पहचान है। इस पहचान में जैसे जैसे हम ढलते जाएंगे और जैसे जैसे अपने माथे पे लिखते जाएंगे, मैं समण हूँ, मैं समण हूँ, मैं समण हूँ, मेरा घर समण है, वैसे वैसे हम जीत की तरफ बढ़ते जाएंगे। पार्लियामेंट की 26 तारीख को संसद मार्ग पे खूब नेतागिरी होगी, बहुत सारे नेता वहाँ आएंगे, पर क्या आएंगे? कोई वहाँ परिसंघ का नेता होगा, कोई किसी संगठन का नेता होगा, कोई किसी ग्रुप का ने-, नेता होगा, कोई किसी राजनीतिक पार्टी का नेता होगा, किसी ने कुछ बना रखा होगा। वो सारे अलग-अलग आएंगे और अलग-अलग ही चले जाएंगे। पर वहाँ हम जो होंगे समण के रूप में होंगे। हमारे समण संघ के जितने लोग हैं वो खामोश रहेंगे, चुप रहेंगे, पर वो सबसे बड़े होंगे, क्योंकि वो समण होंगे और वो शांति से देखेंगे कि बाकी समण क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। ये काम करते हैं हम, ये काम करता है हमारा समण संघ। ये पहचान है जो हम देते हैं। 3 साल में अगर कोई हमसे पूछता है तो हम ठोक के कहते हैं कि तुम 20 साल में, 25 साल में जाटव के जाटव ही हो, तुम 60 साल में और 74 साल में महार के महार ही हो, तुम प-, बाबा साहब के बाद में buddhist के buddhist ही रहे और छोटे सेक्टर में रहे, और तुम वाल्मीकि के वाल्मीकि रहे और तुम रविदासी के रविदासी रहे। पर हम इन सबसे तोड़कर, इन सबको समाहित करके बहुत बड़े स-, एक समण संघ और सब-, सभ्यता का विकस-, विकसित सभ्यता में आ गए और इसको हमने पहचान लिया। ये हमारी उपलब्धि है जो हमें हिमालय से भी ऊंचा बनाने वाली है। और इसको याद रखना, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे ये हमारी ताकत बनेगी। हमारी पहचान ही हमारी ताकत है। जब हमारा बच्चा कोई पूछता है कि तू कौन है और वो ठोक के कहता है मैं समण हूँ, तो सामने वाले को पसीने आ जाते हैं, क्योंकि जानता है वो कि अब जो लड़ाई है वो समण की और वमण की होने वाली है और जीतेगा वही जिसका संख्या बल भारी है। इसलिए जीत हमारी है, जिद हमारी जुड़ने की है। जुड़ेंगे जीतेंगे, जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं, जहाँ जहाँ जुड़े हैं वहाँ वहाँ जीते हैं, जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं, जितने जितने जुड़े हैं उतने उतने जीत जीते हैं, और जब जब जुड़े हैं उतने जीते हैं। फिर जुड़ेंगे फिर जीत जीतेंगे। जिद जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। अगर मेरी किसी बात में कोई गड़बड़ हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं।